TikTok की parent company Bytedance ने इंडिया में operations दोबारा स्टार्ट करने की जो भी उम्मीदें थी उसको भी अब पूरी तरीके से लूज कर दिया है, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि recently he Ministry of Electronics and Information Technology ने ये बताया था कि उन्होंने जो Chinese apps जिसमें आपका TikTok भी आता है, जिसमें उन्होंने बैन लगाया था, वो बैन यहाँ पे जारी रहेगा। वहीं पे अगर लेटेस्ट रिपोर्ट की माने तो कुछ खबरें ऐसी आ रही है और जो कि ऑलमोस्ट कंफर्म भी है कि Bytedance जो है यहाँ पे अपना इंडिया का जो ऑपरेशन है उसको अपने जो लोकल राइवल है यानी कि Glance उसको बेचने वाली है। और मैं बता दूं इस न्यूज़ के आने के बाद जो TikTok के फैंस थे, क्रिएटर्स थे, जिनके मन में थोड़ी सी उम्मीद ये थी भी कि शायद यहाँ पे TikTok की दोबारा से शुरुआत हो सकती है इंडिया में, वो भी बहुत ज़्यादा अब निराश होने वाले हैं। इंडियन गवर्नमेंट के लेटेस्ट नोटिफिकेशन के चलते Bytedance को ये समझ आ गया है कि वो जो है TikTok को इंडिया में दोबारा शुरू नहीं कर सकते। इसके चलते कंपनी ने जो है अपने जो भी इंडिया operations के तकरीबन 2000 एम्प्लॉयज़ को भी यहाँ पे फायर कर दिया। इनिशियली कंपनी ने सोचा था कि ये जो बैन है वो कुछ समय के लिए चलेगा, थोड़ी देर बाद जो है इस बैन को शायद इंडियन गवर्नमेंट हटा दे, जिसके वजह से उन्होंने शुरू में जो है एम्प्लॉयज़ को नहीं फायर किया था। लेकिन TikTok बैन के छः महीने के बाद अब उनको ये समझ आ गया है कि इंडियन गवर्नमेंट जो है TikTok को इंडिया में चलने नहीं देगी, जिसके वजह से Bytedance ने ये कदम उठाया। कुछ इनसाइडर reports की माने तो Bytedance और Glance के बीच में जो ये डील होने वाली है उसके लिए सॉफ्ट बैंक जो है वो मीडिएटर का रोल प्ले कर रहा है। और मैं आपको बता दूं कि ये जो डील है वो अभी बहुत ज़्यादा अर्ली स्टेजेस में है, तो किसी भी पार्टी ने जो है इसको अभी ऑफिशियल नहीं किया है, ना ही उन्होंने इसके बारे में माना है। मैं आपको बता दूं कि सॉफ्ट बैंक जो है वो Bytedance और Glance में कॉमन इन्वेस्टर है। इसके साथ ही इस डील का कंप्लीट होने में जो है यहाँ पे चार इन पार्टीज इन्वॉल्व है। पहला है आपका Bytedance, दूसरा है आपका Glance, तीसरा है आपका सॉफ्ट बैंक और चौथा है आपका इंडियन अथॉरिटीज। जो कि ये मज़ेदार बात हो जाती है। आप पूछेंगे कि इंडियन अथॉरिटीज कैसे, तो भाई ये अगर डील कंप्लीट करनी है, अगर Bytedance को अपने operations Glance को बेचने हैं, तो यहाँ पे इंडियन अथॉरिटीज से मंजूरी मिलना बहुत ज़रूरी हो जाता है। क्योंकि मैं आपको बता दूं कि इंडिया और चाइना के बीच में जो भी बॉर्डर टसल हुआ था उसके चलते इंडिया ने चाइना के तकरीबन 250 प्लस ऐप्स को बैन कर दिया था। वहीं पे सॉफ्ट बैंक जो है एक ऐसी इंडियन कंपनी को ढूंढ रही है जिसको जो TikTok के एसेट्स हैं वो यहाँ पे Bytedance उसको बेच सके। मैं आपको बता दूं कि ये डील जो है इतनी भी आसान नहीं होने वाली है, क्योंकि अगर ये डील हो भी जाती है, आगे अगर बातचीत बढ़ भी जाती है पूरी तरीके से, तो इंडियन गवर्नमेंट जो है, इंडियन अथॉरिटीज़ जो है वो यहाँ पे Bytedance को ये फोर्स करेंगे कि इंडिया का जो भी यूज़र डेटा और टेक्नोलॉजी है वो यहीं पे लीव करे, अपने साथ कुछ भी ना लेके जाए। लेकिन ये जो है इतना भी सिंपल नहीं होने वाला है Bytedance के लिए, क्योंकि इस केस में फिर Bytedance को जो है अपने चाइनीज़ गवर्नमेंट से ये परमिशन लेनी पड़ेगी कि वो अपने जो भी असेट्स हैं उसको यहाँ पे इंडिया में ही बेचना चाहते हैं और बाकी की जो चीज़ें हैं डेटा वगैरह वो इंडिया में ही छोड़ना चाहते हैं। वहीं पे ये बोला जा रहा है कि टेक्नोलॉजी एक्सपोर्ट जो है वो one of the major hurdles होने वाले हैं इस डील में, अगर ये डील आगे चल के कंप्लीट होती है तो। Glance जो कि एक बेंगलुरु बेस्ड डिजिटल फर्म है वो अपने मोबाइल ऐप के थ्रू यहाँ पे कंटेंट प्रोवाइड करवाता है। वहीं पे इस कंपनी की शुरुआत नवीन तिवारी ने की थी, जो कि मैं आपको बता दूं कि नवीन तिवारी जो है वो हार्वर्ड बिजनेस स्कूल के एलुमनाई भी रह चुके हैं। इसके साथ ही नवीन ने इंडिया का फर्स्ट यूनिकॉर्न कंपनी यानी कि इनमोबी की भी शुरुआत की थी। Glance ने अपने short video प्लेटफॉर्म रोपोसो की शुरुआत 20 महीने पहले की थी, जब इंडिया में tiktok को बैन कर दिया गया था। इसके साथ ही वो जो है दिसंबर के मंथ में लास्ट ईयर ही यहाँ पे यूनिकॉर्न बनी थी, जब उन्होंने गूगल से फंड रेज किए थे। आपको यहाँ पे ये भी जानने की जरूरत है कि tiktok के बैन के बाद ऐसी कई सारी कंपनीज है जिन्होंने अपने similar short video platform India में लॉन्च किए हैं, ताकि जो भी tiktok की ऑडियंस है उसको अपने प्लेटफॉर्म पे ला सके, उनको लुभा सके, चाहे वो इंस्टाग्राम का रील हो जाए या फिर यूट्यूब के अपना short video platform YouTube short हो जाए या फिर मौज हो जाए। और इसी की तरह बाकी सारे भी प्लेटफॉर्म्स है जैसे कि जोश हो गया, रोपोसो हो गया। लेकिन ऑनेस्टली ये बात तो आपको भी माननी पड़ेगी कि tiktok की पॉपुलैरिटी को इन सारे प्लेटफॉर्म्स ने जो है अभी तक वो लोग मैच नहीं कर पाए। वहीं पे tiktok के एग्जिस्टिंग यूजर्स या क्रिएटर्स वो जो है अभी भी tiktok को इंडिया में जो है मिस कर रहे हैं। लेकिन tiktok इंडिया में बैन है, लेकिन ग्लोबली जो है वो धड़ल्ले से चल रहा है, उसका जो है कोई भी कॉम्पिटिटर मार्केट में नहीं है, जिसके लिए tiktok को एक बहुत बड़ा एडवांटेज है ग्लोबल मार्केट में। और इसी के चलते मैं आपको बता दूं कि 2020 में जो है TikTok world wide most downloaded non gaming app भी बन गया था। बाकी दोस्तों आप लोग ज़रा हमें कमेंट्स में बताइए, आपको लगता है कि Bytedance और Glance के बीच में ये जो डील है वो कंप्लीट हो पाएगी? अगर हाँ तो आपको लगता है कि tiktok जो भी यूज़र डेटा है वो इंडिया में ही छोड़ जाएगा या फिर इसको भी लेके कुछ दिक्कतें होंगी? बाकी आप लोग ज़रा बताइए, क्या आप tiktok के एग्जिस्टिंग यूज़र थे, क्या आप क्रिएटर थे? अगर हाँ तो क्या आपको लगता है कि भाई tiktok का मुकाबला जो है बाकी के जितने भी ऐप्स आज के टाइम पे मौजूद है मार्केट में वो कर पाएगी आने वाले टाइम में, या फिर tiktok जो है वो अपने आप में उसकी अलग ही बात थी? जो भी आपके थॉट्स हैं हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, हम लोग ज़रूर आपसे सुनना चाहेंगे। बाकी मुझे उम्मीद है कि Video आपको पसंद आया होगा तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी इस Video को ज़रूर शेयर कीजिएगा, और चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो ऐसे ही डेली वीडियोस के लिए हमारे चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दीजिएगा। मेरा नाम तौहीदुर रहमान है, मैं आपको मिलूंगा अगले Video में, तब तक आप देखते रहिए next big brand को। Thanks for watching.